को नमस्कार। पीटीआई की भर्ती जो कि एडवर्टाइजमेंट नंबर छः दो हज़ार छः है, उन्नीस सौ तिरासी पोस्ट निकली थी, लेकिन भाई कई कारणों से भर्ती जो है ना रद्द होगी और 2010 की ज्वाइनिंग वाले 2020 में वो कैंडिडेट सुप्रीम कोर्ट द्वारा हटा दिए गए। उसके बाद जो है ना इसका दोबारा टेस्ट हुआ अगस्त के महीने में 2020 में, उसका जो है ना रिजल्ट आया, लेकिन पास बहुत कम कैंडिडेट हुए क्योंकि क्वेश्चन बहुत सारे ऑब्जेक्शन में आ गए थे, तो उनके जो है ना बार बार कैंडिडेट गए तो चार परसेंट के जो है ना ग्रेस मिल गई और कुल मिलाकर नौ सौ कुछ हज़ार के लगभग बच्चे जो है ना सिलेक्ट होकर ज्वाइन कर गए। उसके बाद लेकिन क्वेश्चन बहुत से रह गए थे, तो उन्होंने कोर्ट में एक लंबी लड़ाई लड़ी बहुत से कैंडिडेट ने, और उसके दो साल के बाद पिछले साल जो है ना सितंबर के महीने में लगभग उनका कोर्ट ने डिसीजन दिया, भाई इनको दोबारा देखो आप। तो एच एस एस सी ने उनको जो है ना एक्सपर्ट कमेटी के पास भेजा और उसके बाद दो क्वेश्चन के तो आंसर, एक का आंसर चेंज हो गया, एक का डबल हो गया और चार के बिल्कुल विड्रा हो गए। कुल मिलाकर आठ परसेंट जो है ना विड्रा हो गए, सोलह नंबर की ग्रेस। लेकिन उसके बाद भी बहुत से कैंडिडेट को ऑब्जेक्शन रह गया कि हमने जो ऑब्जेक्शन किया था वो सवाल तो भेजे नहीं, और जैसे डबल आंसर नहीं दे सकते उसको क्वेश्चन किया भाई दो वाले तो ठीक हो गया, मेरा तो तीसरा था, मेरा गलत हो गया। तो उसके लिए जो है ना कई प्रकार के केस हो चुके हैं और उनमें किसी में एक महीने टाइम, किसी में दो का। ये जो आज का केस है सी डब्ल्यू पी तिरपन इकसठ ऑफ दो हज़ार तेईस सोलह तीन को इसका जो है ना डिसीजन आया था, Wazir Singh petitioner, state of Haryana. आज के वीडियो में बात करेंगे इस केस की, इनका क्या मुद्दा है। हरनरेश सिंह गिल जी जज हैं, Ravindra Bangar advocate for the petitioner. Prayer in the present writ petition is for issuance of a writ in the nature of certiorari quashing the impugned revised result. यानी इन्होंने अपनी जो रिट पिटीशन उसमें प्रेयर की है कि भाई जो रिजल्ट आया था रिवाइज होकर तेरह बारह दो हज़ार बाईस को, यानी पिछले साल दिसंबर में, उसको जो है ना क्वैश किया जाए, रद्द किया जाए, as well as impugned answer की, और जो आंसर की आई है उसको भी रद्द किया जाए। Annexure P fifteen. To the extent of considering this some question, क्योंकि उसमें जो है ना कुछ क्वेश्चन को जो है ना कंसिडर किया गया, as all the objectionable question have not been referred to the expert committee. इन्होंने कहा कि भी जो आंसर किया है, जो रिजल्ट आया उसमें केवल कुछ ही क्वेश्चन को जो है ना कंसिडर किया गया और जितने भी ऑब्जेक्शन क्वेश्चन थे उन सबको नहीं एक्सपर्ट कमेटी को रेफर नहीं किया गया, इसलिए इसको रिजल्ट को जो है ना रद्द करो और सारे क्वेश्चन को रेफर करो एक्सपर्ट कमेटी को। ये इनका मूल मुद्दा है। Learned counsel for the petitioner submits, आगे वकील साहब कहते हैं that the petitioner has already preferred a representation dated सत्रह बारह दो हज़ार बाईस, यानी जो पिटिशनर है इन्होंने सत्रह तारीख को रिजल्ट आते ही तीन दिन के अंदर एच एस एस सी को एक रिप्रेजेंटेशन दे दी थी, एक एप्लीकेशन दे दी थी, पूरी अपनी डिटेल बना कर भाई हमने इन इन क्वेश्चन पे एतराज़ है, आपने ये क्यों नहीं किए, एनेक्सर पी एटीन के रूप में to the respondent number two secretary H S S C, but the same has not been considered. लेकिन उस पर जो है ना कोई भी कंसिडर नहीं किया गया, ना उस पर कोई निर्णय लिया गया, ना पिटिशनर को कुछ अवगत कराया गया। That the commission has, अब आगे वकील साहब कहते हैं, that the commission has adopted the pick and choose policy in sending the objectionable question to the expert committee. तो इनका कहना है वकील साहब का यो आरोप है कि जो कमीशन है उसने पिक एंड चूज पॉलिसी अपनाई, यानी जो इनने ठीक लग गया वो क्वेश्चन कमेटी को भेज दिया, जो नहीं लग गया वो नहीं भेजा। जबकि पिटिशनर की मांग है कि सारे जिन पर ऑब्जेक्शन है सारे क्वेश्चन को कमेटी के पास भेजा जाए और कमेटी उन पर डिसीजन ले। लेकिन बोर्ड ने जो है ना सही तरीके से काम नहीं किया और पिक एंड चूज अपनाई नीति। And that if all the objectionable question are not referred to the expert committee then the petitioner and the other will suffer. अगर जितने भी ऑब्जेक्शनेबल क्वेश्चन हैं वे नहीं रेफर किए गए तो ये पिटिशनर और जो और कैंडिडेट बचते हैं वो सफ़र करेंगे। And he prays for issuance of direction, और इसलिए वो प्रे करते हैं कि respondent number two H S S C को डायरेक्शन दो आप टू डिसाइड the representation, कि वो जो है ना हमारी जो रिप्रेजेंटेशन दी थी हमने उसको डिसाइड करे, जो कि हमने 17 दिसंबर 2022 को दी थी, of the petitioner within a stipulated period, और उसको जो है ना एक निर्धारित पीरियड के समय के अंदर डिसाइड करे। हमारी इनकी मेन मांग यह है कि भाई हमारे सारे क्वेश्चन जितने वो ऑब्जेक्शनेबल है वो कमेटी को भेजे जाएँ, और जो हमने रिप्रेजेंटेशन दी थी जिसमें हमने यह मांग करी थी उस पर ये एक निर्धारित समय के अंदर कोई ना कोई डिसीजन लिया जाए, डिसाइड करो उसको। नोटिस ऑफ मोशन हो गया भाई। On the asking of the court, court के पूछने पर learned state counsel accept notice, जो ना सरकारी वकील ने नोटिस ले लिया। On behalf of respondent number state, भी स्टेट की तरफ से जो ना उन्होंने और रेस्पोंडेंट एच एस एस सी वगैरह जो भी थे इनकी तरफ से अपना नोटिस ले लिया। एंड हैज़ नो ऑब्जेक्शन, और उसने कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया किस बात में। If direction are issued for deciding the representation dated सत्रह बारह दो हज़ार बाईस in a time bound manner by passing an appropriate speaking order, यानी जो सरकारी वकील है उन्होंने नोटिस लिया और कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया कि अगर कोर्ट चाहे तो डायरेक्शन इशू कर सकते हैं, हमने डायरेक्शन पर कोई एतराज़ नहीं है। जो रिप्रेजेंटेशन है सत्रह बारह दो हज़ार बाईस की, इसको टाइम बाउंड पीरियड में अगर कोर्ट ऑर्डर करती है कि भाई इसको जो है ना डिसाइड करो, तो हम इस पर जो है ना एक स्पीकिंग ऑर्डर पास कर देंगे टाइम बाउंड में। यानी कुल मिलाकर सरकारी वकील ने कोई एतराज़ नहीं जताया, अगर जी कोई दिक्कत नहीं, आप चाहो तो इसमें डायरेक्शन जारी कर दो और हम इसको डिसाइड कर देंगे टाइम बाउंड में, तो मामला ख़त्म हो जाता है। In view of the request, जब सरकारी वकील ने कह दी इनकी मांग यह थी कि हमारे डिसाइड करो, सरकारी वकील ने वो मान ली, अभी ठीक है हम इनकी बात न डिसाइड कर देंगे, तो हम इसको मानना या ना मानना। देखो अभी एक दो जगह ये आई है मेरे पास भी भेजा है भाई सारे कमेटी को भेजने को ऑर्डर की दिए कर दिए ना, कोर्ट ने कोई ऑर्डर नहीं किया है भाई। कोर्ट ने तो सिर्फ कोर्ट से मांग या करी थी जी सारे क्वेश्चन को जो है ना हमारी जो रिप्रेजेंटेशन थी उसको डिसाइड कर दे एक स्टिपुलेटेड टाइम में। कोर्ट ने सिर्फ वो बात माननी है कि भाई ठीक है हम डायरेक्शन इशू करते हैं, इसको एक निर्धारित टाइम पीरियड में पूरी करो। आप आगे देखो, in view of the request made by the learned counsel, भाई सरकारी वकील की जो है ना ये रिक्वेस्ट है आगे जो दोनों की तरह ताकि कोर्ट के पास तो learned counsel for the petitioner, petitioner during the course of hearing, जो ये सुनवाई के दौरान इन्होंने कहा, but without expressing any opinion on the merit of the case, लेकिन कोर्ट ने कहा कि हम कोई भी मेरिट जो है एक्सप्रेस नहीं कर रहे इस कोर्ट पर, इस फैसले पर और इस केस पर। In view of the request, यानी जो लर्न काउंसिल पिटिशनर के ने एप्लीकेशन दी और कहा कि हमारी यह प्रेयर है या रिक्वेस्ट है, इस पर कोर्ट ने भी कोई अपना ओपिनियन नहीं दिया है केस की मेरिट पर कि इनको भेजो या ना भेजो या क्या करना चाहिए। Respondent number two, secretary Haryana Staff Selection Board is directed to decide the representation dated सत्रह बारह दो हज़ार बाईस। इन्होंने जो है ना एच एस एस सी को सिर्फ डायरेक्शन दी है कि वो जो रिप्रेजेंटेशन दी थी सत्रह बारह दो हज़ार बाईस को उसको डिसाइड कर दो by passing a speaking order. उस पर जो है ना कि स्पीकिंग ऑर्डर पास कर दो within a period of four weeks, एक महीने के अंदर, चार हफ्ते के अंदर उस पर कोई ना कोई आप decision low. From the date of receipt of the copy of this order in accordance with law, कानून के अनुसार उस पर जो भी बनती हो या कॉपी जब आपने मिल जाए ना फैसले के, उसके चार हफ्ते के अंदर कानून के अनुसार उस पर कोई ना कोई निर्णय आप लो और उसके जो है ना एक ऑर्डर पास करो ताकि इन पिटिशनर को भी पता चल सके। डिस्पोज ऑफ, और इस प्रकार से कि इसका जो है ना निपटारा कर दिया, डिस्पोज ऑफ कर दिया। तो कुल मिला के बात भाई समझ में आ गई होगी, फिर क्लियर कर दूँ हूँ भाई। एक एप्लीकेशन दी इन्होंने, प्रेजेंटेशन दी कि हमने ये ये क्वेश्चन ऑब्जेक्शन के हैं और आपने सिर्फ कुछ पिक एंड चूज नीति अपना ली, हमारे वाले क्वेश्चन रह गए। देखो अब उस पर जो है ना एच एस एस सी ने कोई कार्रवाई नहीं करी तो इन कैंडिडेट को जो है ना कोर्ट का रुख करना पड़ा। अब कोर्ट में कहा कि जी हमारी रिप्रेजेंटेशन को ये डिसाइड नहीं कर रही, आप कोई ऐसी डायरेक्शन दो कि हमारा डिसाइड करें, क्योंकि इन्होंने सारे क्वेश्चन नहीं भेजे उनको।
अब कोर्ट ने कहा कि हम केस की मेरिट पर कोई भी कमेंट नहीं कर रहे, ना हम इस पर कुछ कह रहे हैं कि भाई ये केस ठीक है, गलत है, करो ना करो, लेकिन ये ऑर्डर हम जो पिटिशनर के वकील उनके अनुसार कर देते हैं कि भाई जो है ना एच एस एस सी इसको डिसाइड करे एक टाइम बाउंड में, यानी चार हफ्ते के अंदर। तो कुल मिलाकर भाई अब एच एस एस सी एक ऑर्डर पास करेगा एक महीने के अंदर, या एक महीना दो चार दिन ऊपर ले लेते हैं ये, उसमें एक ऑर्डर पास करेगा कि भाई कितने क्वेश्चन ऑब्जेक्शन के थे, उन पर सर केस स्टैंड लिया, कितने कम कमेटी को भेजे ये भी बता सके है, ये कितने नहीं भेजे उनका क्या कारण है, या भेजे थे तो उनके बारे में यो डिसीजन आया है। कि कुल मिलाकर कोई ना कोई ऐसा जवाब ये देंगे जिस तरह सबने संतुष्ट हो जाए। अगर संतुष्ट ना होंगे तो दोबारा कोर्ट का फिर रास्ता खुला है। बाई चांस ये मना कर दे भाई हम तो नहीं देते आप लोगों को और लाभ, जो दे दिया दे दिया, तो उसके बाद भाई कैंडिडेट फिर कोर्ट में जाओगे, क्योंकि पोस्ट खाली पड़ी है पाँच सौ तभी ऊपर है, तो भाई कोशिश सब कर सके हैं, और खाली पड़ी है पोस्ट किसी काम तो आनी नहीं, किसी भाई का रोजगार बन जाता अच्छी बात से। बाकी देखते हैं भाई सोलह तीन का जो ना ऑर्डर है यो अप्रैल अप्रैल में मेरे ख्याल में इन्हें कौन कोई डिसीजन एच एस एस सी को इस पर लेना पड़ेगा।